श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। उज्जैन मध्य प्रदेश से चल रही प्रथम दिवस की श्री विक्रमादित्य राजा महाकाल शिवमहापुराण की कथा समाप्त हो चुकी है और गुरुजी ने आज की कथा में बहुत ही सुंदर सी जानकारी दी है। आपको लोगों के भी मन में ये सवाल चलते रहता है कि क्या नारी शिव की पूजा कर सकती है या नहीं कर सकती है, शिवलिंग की पूजा करनी चाहिए नारी को या नहीं करनी चाहिए, शिवलिंग पे चढ़े हुए जल का हमें आचमन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, अगर शिवलिंग पे कोई प्रसाद चढ़ा देता है तो उस प्रसाद को हमें ग्रहण, उस नैवेद्यम को हमें ग्रहण करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो आज की इस कथा में गुरुजी ने इन सारे प्रश्नों के उत्तर दिए हैं। अगर आपने किसी भी कारणवश आज की कथा नहीं सुनी है तो इस छोटे से वीडियो के माध्यम से आज की कथा की ये जानकारी आप संक्षिप्त में समझ सकते हैं। तो चलिए हम लोग जानकारी समझते हैं कि गुरुजी ने इसके बारे में क्या सटीक जानकारी दी है और कौन सी किताब के कौन से पेज नंबर से गुरुजी ने इस चीज़ को बताया है। तो पहली जानकारी जो गुरुजी ने दी है कि अगर आपके मन में ये सवाल रहता है या कोई भी अगर बोलता है कि नारी को शिवलिंग की पूजा नहीं करनी चाहिए, क्या नारी शिवलिंग की पूजा कर सकती है या नहीं कर सकती है, इसके बारे में गुरुजी ने बिल्कुल ही सटीक जानकारी दी है। गुरुजी ने बताया कि अगर आपके मन में ये प्रश्न है तो किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है, आप सीधा गीता प्रेस की शिव महापुराण कथा की किताब ले आइए और उस किताब में विद्येश्वर संहिता के पृष्ठ नंबर तिहत्तर पे लिखा हुआ है कि जो नारी शिवलिंग की पूजा अर्चना अभिषेक श्रृंगार नियम पूर्वक करती है, उस नारी को जब उनका मृत्यु हो जाता है तो मृत्यु के पश्चात माता पार्वती के सखी के रूप में उन्हें मोक्ष की प्राप्ति करनी होती है। उसके बाद गुरुजी ने दूस-, दूसरी जानकारी दी थी। तो दूसरी जानकारी में गुरुजी ने बताया कि अगर कोई भी कहता है कि शिवलिंग पे चढ़ा हुआ जल का आचमन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, तो आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आप सीधा गीता प्रेस की शिव महापुराण किताब ले आएँ और उस किताब में जो लिखा हुआ विदेश्वर संहिता के पचहत्तर नंबर पेज पे उस पे ऐसा लिखा हुआ है कि जो व्यक्ति शिवलिंग की विधि पूर्वक स्नान करा के उस जल का तीन बार आचमन करता है, उस व्यक्ति की मानसिक और वाचिक पाप नष्ट हो जाते हैं। तीसरी जानकारी जो गुरुजी ने बताई है वो तीसरी जानकारी है कि अगर किसी भी व्यक्ति या कोई भी व्यक्ति अगर आपको कह रहा है, भ्रम में दे रहा है कि शिवलिंग पे चढ़ा हुआ प्रसाद नहीं खाना चाहिए या वह प्रसाद हमें ग्रहण नहीं करना होता है, तो आप लोगों को क्या करना है, देखिए सब कुछ गीता प्रेस की शिव महापुराण किताब में लिखी हुई और इस किताब में भी पृष्ठ नंबर पचहत्तर पे लिखा हुआ है कि अगर शिवलिंग पे चढ़ा हुआ प्रसाद को सिर्फ और सिर्फ आप देख लेते हैं, नैवेद्यम को सिर्फ और सिर्फ आप देखते हैं, तो उस देखने से ही आपके सारे पाप नष्ट हो जाते हैं। अगर उस प्रसाद को आप खा लेते हैं, आपके अंदर करोड़ों पुण्य समाहित हो जाते हैं। उस प्रसाद को आपको सिर झुका के खुशी पूर्वक प्रसन्नता से उस प्रसाद को आपको खा लेना चाहिए। अगर कोई भी व्यक्ति बोल देता है कि उसे हम बाद में खा लेंगे तो वो धीरे धीरे पाप में बनते हुए चले जाते हैं। ये तीनों जानकारी गुरुजी ने आज की कथा में दी थी। तो आशा करता हूँ कि दी गई जानकारी आप लोगों को थोड़ी सी भी उपयोगी लगी हो तो कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा और इस वीडियो को दूसरे के साथ भी शेयर करना नहीं भूलिएगा। मिलते हैं और भी इस तरह की जानकारी के साथ, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।